लग्वाइब दिस्टेंस of a point on parabola y2 is 12x is 4 unit then find the abscissa of this point ठीक है तो abscissa क्या होता है x coordinate होता ठीक है तो focal distance क्या है उस point का parabola के लिए 4 unit है ठीक है तो अपने को abscissa means उस point का x coordinate find out करना ठीक है यहाँ ज़रे पर परबोला देखे तो यहां पर मैं डाइग्राम ड्रो कर देता हूं यह क्या क्या वाइग्राम कर देता हूं यह क्या वाइक्स है और यह क्या पास यह एक्ससाइज है अगर मैं है इसके लिए क्या गया हुद यह क्या है और यह एक्ससनाइज ब्लेज स्गता करते हैं चैसके कोणिने सब्सक्रीता करते हैं und prae करते हैं एलिए यहां पर फोकॉस इसका distance टिरेंDown तो यहां पर यह फोकॉस डिस्टेंस को रप्रेजंद कर सोगोगा थका कि यहां सब्सक्राइब करेंगे एलियंगा यहां लिए भलेगए प्रीजेंद का इस पवर में ङक्का उपास ट्रेका अब लेट से अपन ps में अगर और силь फॉमूला अब लाइंगे मों घृट सभाज़ ये मिनद धिरो casual अप्ने का सकोवर्ट टिगा है इसकी मिनस 3 whole square plus में y1 square is to 16 ठीक है यह relation आजएगा अब अगर आपन देखे यहां पे तो x1, y1 जो point P है वो parabola पे है यहां से अगर आपन देखे तो point P जो है x1, y1 lie on parabola lie on parabola तो अगर parabola पे लाइ कर रहा है तो इसके equation को satisfy करेगा यह पे लाइ कर रहा है तो इसके equation को x1 और अगर आपन question में देखे तो xy में अपने पास दो relation आगया ठीक है एक relation यह है एक relation यह है question में क्या पुछा है एबसी साव point ठीक है तो point P का जो है एबसी सा मिन्स x coordinate x1 की value अगर x1 की value निकाल नहीं है तो दोनों so equations अपन क्या करेंगे दोनों equation से y1 को replace करेंगे ठीक है यह आज अपने पास x1-3 का whole square plus y1 square की value अपन यहां से put कर देते हैं तो y1 square की value क्या है 12 x1 is to 16 अपने को x1 निकालना था क्योंकि point P का abc सा निकालना x coordinate तो अपन x1 में equation को solve करेंगे आगे दोनों from 1 & 2 यहां पर लिख सकते हैं क्या from 1 & 2 इन दोनों के help से अपन ने y1 को replace किया इसको अगर पन simplify करेंगे तो यह x1 में क्या जाएगा quadratic आ जाएगा x1 square और यहां पर value क्या जाएगा minus 2ab तो minus में क्या जाएगा 6x1 plus b square तो plus 9 plus में क्या जाएगा 12x1 और इसको साट लिए हैं तो यहां जाएगा minus 16 is equals to 0 अपन इसको rearrange करेंगे तो x1 में क्या आ गया यहां पर quadratic expression आ गया x1 square यहां पर क्या लिखा हुआ है minus of 6x1 और यहां पर plus 12x1 तो यह value क्या जाएगा प्लस में क्या जाएगा अपने प्लस में 6x1 आ जाएगा प्लस में 6x1 आ जाएगा और यह प्लस 9-17 ठीक है मैंस 16 स्री प्लस 9-16 तो यह value क्या जाएगा minus 7 is equals to 0 ठीक है अब इस quality expression के दो रूट्स होने चाहिए ठीक है लेट्स अगर मैं यहां पर x1 के value देखू तह अपने क्या आपने पास 36-4ac तो 4ac क्या जाएगा यह जाएगा B square 36-4ac तो यह जाएगा minus of minus क्या जाएगा minus 4a की value 1 और c की value क्या आपने पास minus 7 divided क्या होता है 2a 2 और a की value क्या है 1 एक क्या होता है coefficient of quadratic terms ठीक है यहां पर क्या है 1 है ठीक है यह जाएगा minus 6 plus minus इन दोनों को अगर पने add करेंगे तिया जाएगा 36 plus में आजएगा 28 square root divided by 2 अब अगर पर इसकी value देखेश दिये क्या आजएगा यह आपने पस minus 6 plus minus 36 plus 28 क्या होता अपने पस 64 और 64 का square root क्या आजएगा 8 divided by 2 यहांसे दो value x1 क्या आ रहिया ठीक है दो value x1 क्या रहिया यह तो आ रहिये माइनस 6 मैनस एक डिवाड़न यहां से इहां शार बैक खोदेखें की एक्स कोर्डिनाट को टोир पड़ोने चेल कने यहां से अनिके ह zm कॉथम फ्रकुल्छारे से तो पेक्स टोर से ठता गया मने है 的 यह X is close to minus 7 को अपन क्या करेंगे, reject करेंगे, तो X1 की value क्या आ जाएगा, 1, तो जो point P का X coordinate होगा, point P का जो X coordinate होगा, वो क्या होगा, 1 होगा,